Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 1st semester में है और फर्स्ट सेमेस्टर के लिए हम लेके आए हैं Sociology का पेपर है और इसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है बेटा। इस क्वेश्चन को रट लेना, एग्जाम 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट होगा, ठीक है। और हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी दिया, आप याद रखना, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि स्वरूपात्मक या फिर विशिष्टवादी संप्रदाय क्या होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, विशिष्टवादी संप्रदाय की परिभाषा आपसे पूछ लेता है। अब इसको हम बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से याद करेंगे। आप हमारे इस नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे। नोट्स का लिंक टेलीग्राम का चैनल का जो हमने दे रखा है, टेलीग्राम पर सारे लिंक दे रखे हैं, PDF बनाकर आप वहां जाके देख सकते हैं टेलीग्राम पर, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और आपने अभी तक हमारा BA by Paper Hacker YouTube को सब्सक्राइब नहीं किया है, दूसरा जिसका चैनल है हमारा BA By Paper Hacker, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके सब्सक्राइब कर लेना बेटा। अब देखो बात करने वाले हैं स्वरूपात्मक और विशिष्टवादी। स्वरा देखो स्वपुरात्मक को बोलते हैं अथवा भी कह सकते हैं विशिष्टवादी संप्रदाय किसे कहते हैं। विशिष्टवादी संप्रदाय की परिभाषा हमें देखनी है। बस यहां से लेकर यहां तक याद कर लेना, आपका पूरा फुल नंबर आपको मिलेंगे, फुल फुल नंबर आपको मिलेंगे, मतलब एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा। आप इस प्रकार से बता रहा हूं, ऐसे ही आपको याद करके चले जाना है। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तो भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मैं आपको समझा दे रहा हूँ, एक बार में ध्यान से देखिए। स्वरूपात्मक यहाँ बोला गया है संप्रदाय के समाज शास्त्र जो होता है, कैसा समाजशास्त्र कह सकते हैं, समाजशास्त्रियों का विचार है, मतलब जो समाजशास्त्र के विद्वान थे उन्होंने परिभाषाएं जो दी, उनका विद्वानों का विचार ये है, मतलब विचार का मतलब कहना ये है, उन लोगों का कहना ये है कि जो विशिष्टवादी संप्रदाय है या फिर स्वरात्मक संप्रदाय है, कि उन्होंने कहा कि उनका विचार ये है कि जो समाजशास्त्र के समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान नहीं है। उन्होंने कहा कि जो समाजशास्त्र है मतलब कि Sociology है, वो एक सामान्य विज्ञान नहीं है, बल्कि यह एक विशिष्ट विज्ञान है। उन्होंने कहा कि यह विशिष्ट विज्ञान है बहुत, मतलब कि रूपा स्वरूपात्मक विज्ञान है। स्वरूपात्मक को विशिष्ट विज्ञान भी बोलते हैं, ठीक है। और इसका कारण क्या है कि वो कि वो एक विशिष्ट विज्ञान है, तो उन्होंने कहा इस कारण, मतलब किस कारण है, तो अब उन्होंने कहा कि इस कारण समाजशास्त्र के अंतर्गत सामाजिक संबंधों के स्वरूपों का अध्ययन किया जाना चाहिए। मतलब कि समाजशास्त्र के अंतर्गत सामाजिक संबंधों का के स्वरूपों का अध्ययन किया जाना चाहिए। और इस विचार से, अब इन्होंने जो विचार दिया था, उन्होंने जो कहा था, उस विचार से सहमत समाजशास्त्रियों को स्वरूपात्मक संप्रदाय कहा जाता है। और, और जो जो इससे जो सहमत हुए थे इस बात कहने कर, जो विचार में जो विचार दिया गया और उस विचार से जो जो समाजशास्त्री मतलब जो विद्वान सहमत थे और उन्हीं को क्या कहा गया, स्वरात्मक संप्रदाय कहा गया। और इस संप्रदाय के प्रवर्तक जो प्रवर्तक थे, जो उन्होंने पहले सबसे पहले इस बात को कहा गया था, ठीक है, प्रवर्तक जो जर्मन के एक समाजशास्त्री थे जैसे जॉर्ज।
सिमले बोलते हैं, जॉर्ज सिमले ने सबसे पहले इस बात को बोला कि ये समाजशास्त्र है वो एक विशिष्टवादी समाजशास्त्र है, ठीक है, ना कि एक संबंधवादी, ये बोला गया। और उसके बाद में जब उन्होंने कहा, जॉर्ज सिमले ने, जर्मन के थे वो, और इस संप्रदाय के जो समर्थक थे, अब समर्थक कौन कौन थे भैया इस संप्रदाय के, तो जैसे कि जो बीरकांत थे, ठीक है, दो तीनों को याद कर लो, ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं, जैसे एक बीरकांत को याद कर लो, ठीक है, और टोनीज को याद कर लो, इसको छोड़ो, टोनीज को याद कर लो, मैक्स वेबर को याद कर लो, पार्क को याद कर लो, ठीक है, बॉन वीज को याद कर लो, रॉस को याद कर लो, आदि आदि, इनको छोड़ देना एक आध को, आदि लिख देना, आदि कर दोगे तो सब आ जाएंगे उसमें, तो ये याद करो। उसके बाद में करना स्वरूपात्मक संप्रदाय के समर्थक, समर्थक कौन कौन थे, आप देखो समर्थक जो भी थे, मैंने आपको समर्थक बताया, बीरकांत है, ठीक है, और जॉर्ज वेबर है, ये सबको बताया था मैंने। तो समाज शास्त्रियों का मत ये है, मतलब जो ऊपर जो थे ये अलग बीरकांत वगैरह, इन लोगों का मत ये है, मत का मतलब कहना ये है कि जो राजनीतिक शास्त्र है, अर्थशास्त्र है, ठीक है, और नीति शास्त्र है, मनोविज्ञान है, इतिहास आदि विषय विशिष्ट विज्ञान है। ये जो आप देख रहे हैं सामाजिक वगैरह, अर्थशास्त्र वगैरह, ये एक विशिष्ट विज्ञान है, क्योंकि ये समाज के किसी विशेष पक्ष का अध्ययन करते हैं, क्योंकि ये ऐसे समाज, मतलब ये एक विशिष्ट विज्ञान है क्योंकि वो एक विशिष्ट किसका, विशिष्ट पक्ष का या विशिष्ट विषय का अध्ययन करते हैं, और इसी आधार पर समाजशास्त्र भी सामाजिक संबंधों के रूपों का अध्ययन करता है, अतः ये एक विशिष्ट विज्ञान है। इस प्रकार से उन्होंने उन्होंने एक्सप्लेन किया। अब आप कभी नहीं कहेंगे कि बेटा रूपात्मक या अथवा विशिष्ट विज्ञान की आप परिभाषा हमें बता दो, तो आप अच्छी तरीके से याद कर चुके होंगे संप्रदाय के बारे में, ठीक है, स्वरूपात्मक संप्रदाय या फिर विशिष्टवादी संप्रदाय। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताना। आशा करता हूं वीडियो पसंद आई होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर देंगे और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देंगे। Thank you for watching this video, bye bye.